बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ कि आप अपनी जगह पे सुरक्षित हैं। अभी घर से बाहर नहीं निकलना है और हम आपको ऑनलाइन एजुकेशन प्रोवाइड करवा रहे हैं। आज हम कक्षा पाँच का इंग्लिश का जो हमारा सेकंड लेसन है the lion king, उसका एक पार्ट हम कर चुके हैं। अगर आपने वो नहीं देखा है तो पहले वो जो पार्ट है वो देख लीजिए, तभी आपको समझ में आएगा ये पार्ट कि पिछले लेसन में हमने क्या किया था। हम इस लेसन को जैसे हमने इसका एक पार्ट हम कर चुके हैं, उसको हम पढ़ चुके हैं, आगे का जो लेसन है वो आज हम करने जा रहे हैं। हमने यहाँ से एक पहरा जो कर लिया था, लास्ट जो हमारा था वंडरफुल सीनरी, यानी कि जो शेर है बताता है अपने बारे में कि मेरे जंगल में क्या-क्या होता था, क्या-क्या बहता था, कितने झरने होते थे, कैसे होते थे, ठीक है, पुल्स होते थे यहाँ पे, तो ये इन सब के बारे में बता चुका है वो, बेलें थी, पहाड़ियाँ थी, है ना। तो आज हम जो इसका सेकंड जो, अ, टॉपिक वो है करने जा रहे हैं, सेकंड पैराग्राफ आज हम शुरू करते हैं। और शुरू है वह deers, tigers, elephants, bears, monkeys, crocodiles, wolves, peacocks, mynas, owls, pigeons and many more were among my subject. यहाँ पर जो लॉयन किंग है वह बताता है कि उसके जंगल में कौन-कौन हुआ करते थे, ठीक है। यहाँ पर डियर्स का मतलब होता है हिरन, टाइगर्स का मतलब होता है बाघ, और एलिफेंट्स का मतलब आप सबको पता ही है, एलिफेंट्स का मतलब क्या होता है, हाथी, और बियर्स का मतलब क्या होता है, भालू, और मंकीज यहाँ पर बंदर, क्रोकोडाइल, क्रोकोडाइल क्या होता है बच्चों, मगरमच्छ, वोल्स भेड़िए, पिकॉक्स मोर, और क्या है यहाँ पे जंगल में क्या रहते थे, मैनाज और आउल्स उल्लू, पिजन्स यानी कि कबूतर, ठीक है। और बहुत सारे जो प्राणी थे वह इस जंगल के अंदर शामिल थे, ठीक है। यहाँ पर शेर बता रहा है कि मेरी जो प्रजा थी उसके अंदर हिरन थी, ठीक है, और क्या था, बाघ थे, हाथी, भालू, बंदर, मगरमच्छ, भेड़िए, मैना, ठीक है, मोर, उल्लू, कबूतर और अन्य प्रकार के प्राणी शामिल थे। यानी कि उसका जो जंगल है बहुत सारे जंगली जीवों और पक्षियों से भरा हुआ था, ठीक है। इतना समझ आ रहा है ना आपको? तो ये आपने जो एनिमल्स नेम आए हैं, इनको याद करना है, इनकी स्पेलिंग भी आपको याद करनी है। ये सिंगुलर से सारे प्लूरल दिए गए हैं, जैसे डियर का प्लूरल क्या होता है? डियर्स, टाइगर का टाइगर्स, एलिफेंट का एलिफेंट्स, बियर का बियर्स, मंकी का मंकीज, क्रोकोडाइल का क्रोकोडाइल्स, वोल्फ का वोल्व्स, पिकॉक का पिकॉक्स, मैना का मैनाज, आउल का आउल्स और पीजन का पीजन्स। ठीक है, यहाँ पर प्लूरल जो वर्ड्स दिए गए हैं ये हमें इनको सिंगुलर में लिखने की कोशिश करनी है। ठीक है, तो आगे का जो पार्ट है वो हम शुरू करते हैं। ठीक है, आपको समझ आ रहा है ना बच्चों? हाँ, तो हम आगे का पार्ट शुरू करते हैं। We had enough food to eat, यानी कि हमारे पास खाने के लिए बहुत पर्याप्त मात्रा में भोजन होता था। And plenty of waters to drink, और पर्याप्त मात्रा में पीने के लिए पानी भी होता था। वो बताता है the lion king, यानी कि जंगल का राजा जो शेर है, वह क्या बताता है? हमारे पास खाने के लिए पर्याप्त खाना और पीने के लिए खूब सारा पानी होता था। ठीक है, प्लेंटी का अर्थ यहाँ पर होता है पर्याप्त। प्लेंटी का मतलब क्या होता है? पर्याप्त। ठीक है, और यहाँ पर एक जो शब्द आया है फूड, मतलब भोजन। ठीक है, वाटर का मतलब क्या होता है बच्चों? पानी। और ड्रिंक का मतलब क्या होता है? पीना। ठीक है, तो हम वर्ड साथ के साथ क्लियर करते जा रहे हैं, एक बार और देख लेते हैं। We had enough food to eat, हमारे पास खाने के लिए पर्याप्त क्या था? फूड मतलब भोजन। And plenty of water to drink, यानी कि खूब सारा, प्लेंटी का मतलब क्या होता है? खूब सारा, वाटर मतलब पानी, टू ड्रिंक मतलब पीना। ठीक है, पीने के लिए हमारे पास बहुत सा पानी होता था। माय बर्ड्स, बर्ड्स मतलब पक्षी, बर्ड्स का सिंगुलर क्या बनेगा? Bird. My birds sing the sweetest song. ठीक है बच्चों, देखो यहाँ पे एक शब्द आया है स्वीटेस्ट। क्या शब्द आया है? स्वीटेस्ट। ये हमारी डिग्री है। स्वीट होता है मीठा, मधुर, और स्वीटर होता है उससे मीठा, और स्वीटेस्ट क्या होता है? सबसे मीठा। यानी कि जो मेरे पक्षी जो थे वो क्या करते थे? बहुत ही मधुर गीत गाते थे। My animals ran The longest races, जो मेरे जो प्राणी थे यानी कि इसके अंदर जो रहते थे, लंबी लंबी दौड़ें दौड़ा करते थे। लॉन्ग क्या होता है? लंबी या लंबा, लॉन्गर उससे लंबा और लॉन्गेस्ट सबसे लंबा, ठीक है। जो मेरे एनिमल्स थे वो बहुत लंबी लंबी दौड़ें दौड़ा करते थे। Our children, हमारे बच्चे यानी कि शेर के बच्चे, ठीक है। The cubs, lambs and fawns moved about freely without fear, ठीक है। तो जो यहाँ पे दिए गए हैं ये सब क्या हैं, जो इनके बच्चों के नाम दिए गए हैं, ठीक है। कब्स किसको बोलते हैं? C U B S, cubs होता है जो शेर के बच्चे, इनको शावक बोलते हैं हम, छोटे बच्चे वो, ठीक है। लैम्प्स का मतलब क्या होता है? मेमने, है ना, भेड़ के बच्चे। और फांस क्या होता है? ये होते हैं हिरन के बच्चे, ठीक है। तो हम इनको बेबी एनिमल्स को भी पहचानेंगे कि ये किन के बच्चे होते हैं, ठीक है। मूव्ड अबाउट फ्रीली यानी कि यह आज़ादी से, फ्रीली मतलब आज़ादी से, मूव्ड का मतलब होता है घूमते थे। कहाँ? जंगल के अंदर, विदाउट फियर, बिना किसी भय के। We all had lived happily in the forest our home. Our home मतलब हमारा घर, क्योंकि शेर का तो घर जंगल ही होता है ना, सभी जानवरों का। तो क्या कहते हैं वो, हम सब अपने घर यानी कि जंगल के अंदर खुशी खुशी रहा करते थे। हैप्पीली मतलब खुशी खुशी और लीव्ड का मतलब होता है रहते थे, ठीक है। सेकेंड फॉर्म आई है वर्ब की ये, लीव लीव्ड। तो आज के लिए इतना ही। आपको क्या करना है, जो होमवर्क है इस पैराग्राफ के अंदर कि यहाँ पर बहुत सारे प्लेंटी ऑफ वर्ड्स दिए गए हैं, एनिमल्स के नेम हैं, उनको आपने ये यहाँ पे प्लूरल लिखा गया है, उनको आपने सिंगुलर फॉर्म में लिखना है। एक मैंने बता दिया था, जैसे जैसे डियर्स है पहला शब्द हमारा, क्या है, डियर्स, इसका हमने सिंगुलर लिखना है। सिंगुलर क्या बनेगा इसका, deer, D double E R, ऐसे लिखना है, एक तरफ प्लूरल और एक तरफ उनके सिंगुलर। दूसरा काम क्या है हमारा होमवर्क, दूसरा होमवर्क है जो शब्द इसमें छोटे-छोटे बेबीज़ के नाम आए। एनिमल्स बेबी जो है ना, ठीक है, कौन कौन से हैं इसके अंदर? कब्स, लैम्ब्स, फॉन्स, ठीक है। आपने इनके नाम लिखने हैं कि ये किन के बच्चे कहलाते हैं। जैसे लॉयन का जो बेबी एनिमल है क्या कहलाता है? कब्स, ठीक है। ये सब आपने लिखने हैं। तो आज के लिए इतना ही, अगला पार्ट हम जल्द ही लेकर आएंगे, ठीक है। अगर आपको इसमें से कुछ समझ ना आया हो तो आप हमें कमेंट में लिख सकते हैं, हम इसका जो उत्तर वहाँ पर आपको दे देंगे। अगले वीडियो के लिए मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।
इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें।